नमस्कार, मैं डॉक्टर रोहित आनंद एस्ट्रोलॉजर वर्तमान वीडियो में इस बात पे आपका ज्ञानवर्धन करने के लिए उपस्थित हुआ हूं कि जब शनि नवम भाव यानी कि भाग्य भाव में उपस्थित होते हैं आपकी कुंडली में, तो वो क्या प्रभाव देते हैं। तो नवम भाव के जो शनि हैं वे व्यक्ति को पुत्रहीन, दुखी, गरीब एवं अधार्मिक, जिसका धर्म में ध्यान ना हो, नास्तिक हो, ऐसा व्यक्ति बनाते हैं। नवमस्थ जो शनि है यदि वो वक्री हो जाए तो वह जातक की पूर्वजों से प्राप्त जो संपत्ति है, जो धन है, उसके अंदर वृद्धि प्रदान करते हैं और ऐसा व्यक्ति धर्मपरायण होता है यदि वक्री हो तो। और जब भी आर्थिक संकट आता है तो बड़े धैर्य के साथ वो उसका सामना करता है जीवन के अंदर। तो जब शनि वक्री हो और जब नहीं हो, मार्गी हो, दोनों अवस्थाओं के अंदर शनि के जो प्रभाव हैं नवे भाव में, वो मैंने आपको बताए। आशा करता हूं आप इससे लाभान्वित होंगे। आप सभी ने मुझे सुना, इसके लिए आपका आभार। नमस्कार।